कहानी गाज माता की। एक राजा और एक रानी दोनों जना एक बार महल में सुत्या था तो बहुत जोर से बिजली चमकी। जिया ही बिजली चमकी तो रानी हाथ जोड़कर बैठ गई और बोली, हे गाज माता, मैं नहाई रह जाऊं, मेरा टाबर हो जावे तो मैं थारे सिरे की कढ़ाई कर दूं। जना पीछे रानी नहाई रहेगी। बिना कुछ दिना बाद ही बेरो पटियो कि बिका टाबर होना हरो है। फिर बा पाछी बिजली एक दिन चमकी, बे रानी के पेट में टाबर हो। बा बोली कि हे गाज माता, अगर मेरा छोरो हो जावे तो मैं थारी कढ़ाई सिरे की कर दूं। रानी के जब टाबर होयो जना भी के लड़को ही पैदा होयो, पण बा गाज माता की कढ़ाई करनो भूल गई, यानी बा को सीरो बनाकर और बा के भोग को नहीं लगायो। सो एक दिन गाज माता सोची कि या तो आपा ने भूल गई, आपा ने तो इन्हें चुटकुलो दिखानो ही पड़सी। जना गाजती घूरती आई और पालने सेती लड़का ने उठा कर लेगी। और एक भीलनी भील रहता था जंगल में, जिक्की का घर का आगे ले जाकर और पालनो रख दियो। बे भील भीलनी था, बाका भी कोई टाबर को नहीं था। तो वो पालनो देखकर वे दोनों जना बहुत खुश होया, क्योंकि वे बहुत गरीब था और बाका कोई बच्चों भी को नहीं थो। तो जंगल का मायने पालने में जब दोनों जना भी बच्चे ने देखा, सोएड़ो भी लड़का ने देखा, तो बहुत राजी होया और भगवान का आगे खूब हाथ जोड़िया। पर एक धोबी हो, वो वहाँ के घर के पास में एक तालाब हो, जी तालाब में राजा का कपड़ा धोने जाया करतो और उठे जब वो भी बच्चे ना देखे तो वो सारी बात वहाँ से पूछे तो वो बे भील भीलनी भी ना बोले कि माने को नहीं बेरो यो टाबर खटे सा यो मैं तो जंगल से जब आया जना यो पालने सेती यो माने टाबर अठे मिलियो। बठी ने राजा का घर में रोलो हो गयो कि गाज माता लड़के ने उठा कर लेगी, यानी जब बहुत जोर से आंधी तूफान आयो तो पालना सेती राजकुमार खटे चले गयो। तब धोबी बोलियो कि लड़को तो पालना में भील का घरा सुत्यो है। राजा भील ने बुलाकर पूछा कि लड़को तेरे ठायो है के? भील बोलियो कि हाँ, मैं गाज माता की व्रत करता हाँ, मैं गाज माता को व्रत करया करा हाँ, बाई माने तो यो दियो, यानी वे भी बिजली की पूजा और व्रत किया करता था। जद रानी ने याद आयो कि मैं भी जद मेरे नहाई रही थी तो गाज माता की कढ़ाई बोली थी, फिर मेरा बेट में यो टाबर हो, जना भी मैं गाज माता की कढ़ाई बोली थी कि मेरे छोरो हो जावे तो मैं गाज माता की कढ़ाई कर देसूँ, पण करी कोनी, जिससे मेरो बेटो गाज।
माता उठाकर लेगी। रानी बोली कि हे गाज माता, मेरो बेटो मने पाछो ला दे, मैं जितनी कढ़ाई बोलिया था उससे दुगनी कढ़ाई कर दे सा। गाज माता को फेर बे भील भीलनी लाकर और बाको टाबर बाने पाछो दे दियो और बे गाज माता को खूब धूमधाम से उजमणो करया, खूब कढ़ाई करी और सारी नगरी में सीरो बंटवायो। गाज माता लड़का ने पाछो दियो जिसो सब न दिए। बठी ने भील भीलनी ने भी मन में होयो कि मारे बेटो मिलियो थो पण मारो पाछो चलियो गयो। तो बे गाज माता को व्रत किया करता था दोनों जना। तो राज गाज माता वहाँ पर राजी होगी और बाने भी नौवें महीने लड़को दे दियो और खूब धन दौलत भी हो गयो। बाका भी गरीब आ तो भी खूब बाका ने धन दौलत भी दे दियो। यहाँ करके भील भीलनी और न भी लड़को दियो और भी रानी को भी छोरो पाछो ला दियो। तो राजा सारी नगरी में हेलो फिरा दियो कि यदि कोई भी गाज माता को उजमणो करे तो जाए ब्याह को जरूर करे। गाज माता को उजमणो करियो। हे गाज माता, जिसो रानी और राजा न दियो, जिसो भी भीलनी न दियो और भील न दियो, बिसो सब न दिए, कहते न सुनते न हुकारे बरते न आपके सारे परिवार न दिए। एक बाद विनायक जी की कहानी। एक बार विनायक जी महाराज चुट्टी में चावल और चमची में दूध लेकर सारे नगर में घूमे कि कोई मेरी खीर बना दियो, कोई मेरी खीर बना दियो। जना सब जना बोलिया कि इतना से दूध और चावल से कोई खीर बनेगी। जना एक बुढ़िया माई बोली कि लिया मैं बना दूँ। कटोरी लेकर आई तो विनायक जी महाराज बोलिया कि कटोरी लाई है बुढ़िया माई, टोप चढ़ा। बुढ़िया माई बोली कि इतो सो दूध तो कटोरी में ही आ जासी। विनायक जी बोलिया तू टोप चढ़ा तो सरी। बुढ़िया माई टोप चढ़ाई और विनायक जी महाराज जे ही चमची से दूध गालिया भैया ही टोप दूध को भर गयो और थाली में चावल गालिया तो थाली चावला से भर गई। विनायक जी महाराज भी ने बोलिया कि तू तो खीर बना, मैं बाहर न जाकर आऊं। जना बे बाहर न चलिया गया। खीर बनकर तैयार होगी। विनायक जी महाराज आया कोनी। बुढ़िया माई को मन चाल गयो, बा दरवाजे के पीछे बैठकर और खीर को भोग लगाई। बोली जय हो विनायक जी महाराज की, और बोल के और खुद भी खीर न खा ली। इतना में विनायक जी महाराज आया, पूछा बोलिया बुढ़िया माई खीर बन गई के? बोलिया हाँ बन गई, खा लियो। तो बे बोलिया कि जीम लियो। जना बे बोलिया कि मैं तो जद ही जीम लियो जद तू गेट का ओले बैठ कर बोली हे विनायक जी महाराज भोग लगाओ। जना बुढ़िया माई बोली कि हे महाराज थे मेरा पर्दाफाश करया भैया कोई का ही मत फाश करियो। सासू को ओले भूख आवे, भूख ओले सासू करे, पर जैया थे मेरा पर्दाफाश करया भैया कोई का भी पर्दाफाश मत करियो। जना विनायक जी महाराज बिना आशीर्वाद दिया और बुढ़िया माई बा के लिए इतनी अच्छी खीर बनाई थी, इसलिए बुढ़िया माई ने खूब सारो आशीर्वाद दिया, धन का भी का भंडार भर दिया और बोलिया कि तेरे सात पीढ़ी तक यो धन निमड़े कोनी। अइया बोलकर विनायक जी महाराज भी ने आशीर्वाद दिया। हे विनायक जी महाराज, जिसो भी बुढ़िया माई न दियो, जिसो सब न दियो, जिसो भी बिगड़िया माई का ऊपर टूटिया भैया सब का ऊपर टूटियो, कहते न सुनते न हुकारे बढ़ते न आपका सारा परिवार ने। बोलो विनायक जी महाराज की जय, बोलो गाज माता की जय।